हेलो बच्चों, आप सभी को Talent Institute में स्वागत है। DU/SOL का important notes, BA program BA honours third semester second year, history इतिहास 1200 से लेकर 1700 ईस्वी तक का हिस्ट्री जो है उसके बारे में आज पेपर है दो दो बजकर तीस मिनट के जिन बच्चों को है। शिवाजी का अधीन मराठा राज्य के उदय की चर्चा कीजिए। तो मैं आप लोगों से बता दूं कि बहुत सारे इसका वीडियो अपलोड है, तो आप लोग प्लीज़ आप लोग DU/SOL के प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पे अपना क्वेश्चन देख लीजिए, ऊपर से ही दिख जाता है क्वेश्चन, और वहाँ पे लिखा नहीं गया है कि 1200 से लेकर 1700 है। तो अगर क्वेश्चन अगर आप लोग का आता है क्वेश्चन पेपर में, तो उस समय आप क्या करना है, एक बार खोल लीजिए प्लेलिस्ट और देख लीजिए कि आया है कि नहीं क्वेश्चन। बहुत सारा क्वेश्चन इसमें से आने वाला है, ओके, जितना मैंने अपलोड किया है। और जिन जिन बच्चों के पास पहले अगर आ जाता है क्वेश्चन पेपर, ढाई बजे अगर आ रहा है क्वेश्चन, तो मुझे मेल कर देंगे। मेल मेरा जो ईमेल एड्रेस है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आ, सारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। K dot Shivshakti at the rate of Gmail dot com पर भेज देना है, ओके। चलिए, तो आप लोग जल्दी से वीडियो को, आ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों में, ताकि कोई भी बच्चा छूट ना पाए। चलिए अब इसका आंसर देखते हैं। तो देखिए, यह रहा शिवाजी के अधीन मराठा राज्य के उदय की चर्चा कीजिए। देखिए क्या था ये, मुगल काल में दक्कन में मराठों का उदय हुआ। इसका आरंभ सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में छत्रपति शिवाजी के राज्याभिषेक के साथ हुआ। भारत में मुगल साम्राज्य को क्षीण करने में मराठा साम्राज्य की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण थी। शिवाजी के शासनकाल में मराठा साम्राज्य अपने शिखर पर पहुंचा। उन्होंने आदिल शाही राजवंश और मुगलों के खिलाफ विद्रोह किया था और अपने स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। मराठा शक्ति के उदय के कारण मराठा ने बहमनी शासकों की सेना में शामिल होकर आवश्यक युद्ध कौशल को सीखा और बहमनी शासक की ओर से मुगलों के विरुद्ध युद्ध लड़े और उनमें विजय प्राप्त की। इससे उनके आत्मविश्वास में वृद्धि हुई। फिर क्या हुआ, इस दौरान मराठा राष्ट्रवाद की विचारधारा का उदय हुआ। इस दौरान मराठों का एक अलग स्वतंत्र पहचान बनी। दक्कन की भौगोलिक स्थिति से भी उन्हें उन्हें लाभ मिला। मराठों ने इन पठारीय क्षेत्रों में किले बनवाए। मराठों के उदय व सफलता का सबसे बड़ा कारण शिवाजी का नेतृत्व था। शिवाजी के नेतृत्व में मराठों ने कई युद्ध लड़े और उनमें विजय प्राप्त की। शिवाजी शिवाजी का जन्म अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में महाराष्ट्र के शिवनेरी किले में हुआ था। वे भारतीय इतिहास के महानतम शासक में से एक थे। वे भोसले कुल से संबंधित थे। वे एक महान योद्धा योद्धा थे तथा रणनीतिकार थे। शिवाजी को उनकी माता ने धार्मिक शिक्षा दी। उनकी माता ने उन्हें रामायण तथा महाभारत इत्यादि ग्रंथों की शिक्षा दी।
यह शिक्षाएं जीवन भर उनके साथ रही। शिवाजी की शिक्षा व प्रशिक्षण का कार्य दादोजी कोंडदेव ने किया। 1645 ईस्वी में पहली बार शिवाजी ने हिंदवी स्वराज्य का उल्लेख पहली बार किया था। राज्याभिषेक। शिवाजी का राज्याभिषेक 16 जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी को किया गया था। उनका राज्याभिषेक रायगढ़ किले में हुआ था। शिवाजी ने छत्रपति के उपाधि धारण की थी। उनका राज्याभिषेक काशी के विधवा विश्वेश्वर भट्ट ने किया था। शिवाजी के सैन्य अभियान। शिवाजी ने अपना प्रथम सैन्य अभियान सीने लिख दिया है, सैन्य होगा, सैन्य अभियान बीजापुर के विरुद्ध चलाया था। इस दौरान उन्होंने वर्ष 1643 ईस्वी में सिंहगढ़ के किले पर विजय प्राप्त की थी। सोलह सौ छियालीस सैंतालीस ईस्वी में शिवाजी ने तोरण पर विजय प्राप्त की। तत्पश्चात कोंडाना पर सोलह सौ सैंतालीस ईस्वी में विजय प्राप्त की। कोंडाना पर विजय प्राप्त करने के बाद शिवाजी के पिता पर बीजापुर दरबार में राजद्रोह का आरोप लगाया गया और उनके कैद कर लिया, उन्हें कैद कर लिया गया। अतः शिवाजी ने अपने को रिहाई के लिए कोंडाना किले को छोड़ दिया था। तो बच्चों, इस बहुत सारे बच्चे जब पेपर आ रहा है तो सोच रहे हैं कि एकदम टू कॉपी क्वेश्चन मिले, तो ठीक है ना, ऐसे नहीं होता है, ठीक है ना। शिवाजी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लिख सकते हैं। ओके, शिवाजी के जीवन में पुरंदर के किले की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण है। उन्होंने पुरंदर किले पर सोलह सौ चौवन ईस्वी में विजय प्राप्त की थी। यह किला उन्होंने नीलोजी नीलकंठ से जीता था। इसके बाद उन्होंने सोलह सौ छप्पन ईस्वी में जावली का किला जीता। इसके बाद उन्होंने अन्य कई किलों पर विजय प्राप्त की। इसमें बारामती, तिकोना, लोहगढ़ तथा चक-, चाकन किले प्रमुख है। शिवाजी ने अप्रैल सोलह सौ छप्पन ईस्वी में रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था। बीजापुर से संघर्ष। शिवाजी के हाथों आदिल शाह की सेना के पराजित होने से कारण होने के कारण आदिल शाह ने क्रोध होकर सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में शिवाजी को गिरफ्तार करने के लिए अफजल खां को भेजा। युद्ध युद्ध से पहले बीजापुर के सेना ने पं-, पंढरपुर में तुलजा भवानी मंदिर तथा विठोबा मंदिर को नष्ट किया। यह हिंदू धर्म के अनुयायियों के लिए महत्वपूर्ण धर्म स्थल थे। दो महीने तक संघर्ष के बाद अफजल खां ने शिवाजी के पास अपना दूत भेजा और एकांत में विचार विमर्श करने के प्रस्ताव था। संभवतः यह अफजल खां का षड्यंत्र था। शिवाजी ने इसे भांप लिया था। 10 नवंबर सोलह सौ उनसठ ईस्वी में उनकी मुलाकात प्रतापगढ़ के किले के निकट हुई। इस दौरान अफजल खां ने शिवाजी की हत्या करने का प्रयास किया, परंतु उसका यह प्रयास असफल रहा। शिवाजी ने बाघनख नामक हथियार से अफजल खां को मार दिया। इसके पश्चात मराठा सेना ने बीजापुर सेना को पराजित किया। इस दौरान बीजापुर के सेना ने कोंकण, कोल्हापुर और पन्हाला के किले पर विजय प्राप्त की।
मुगलों से संघर्ष। सोलह सौ सत्तावन ईस्वी तक शिवाजी के मुगल साम्राज्य से शांतिपूर्ण संबंध थे। बीजापुर अभियान के दौरान शिवाजी ने औरंगजेब को सहायता का प्रस्ताव दिया था। शिवाजी ने मुगलों के दक्कन, दक्कनी क्षेत्र पर आक्रमण शुरू किए। मुगलों के साथ शिवाजी का संघर्ष मार्च सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में शुरू हुआ। इस दौरान शिवाजी के दो अधिकारियों ने अहमदनगर के निकट मुगल क्षेत्र पर आक्रमण किया था। इसके बाद मराठों ने जुन्नार पर आक्रमण किया। इन आक्रमणों का जवाब देने के लिए शिवाजी ने नासिरी खान को भेजा। उसने अहमदनगर में शिवाजी के सेना को परास्त किया था। वर्ष सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में औरंगजेब ने शाइस्ता खां को दक्कन के सूबेदार को नियुक्त किया था। शाइस्ता खान को मराठों के विरुद्ध आंशिक सफलता मिली। 15 अप्रैल सोलह सौ तैंतीस ईस्वी में पूना शिविर में शाइस्ता खां पर आक्रमण किया था। इसमें उसका पुत्र फतेह खां मारा गया, परंतु उस दौरान शाइस्ता खां बच गया। सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में मराठों ने सूरत पर आक्रमण किया। शाइस्ता खां और सूरत पर आक्रमण की घटनाओं के से क्रुद्ध होकर औरंगजेब ने राजा जयसिंह को पंद्रह हजार सैनिकों के साथ शिवाजी का मुकाबला करने के लिए भेजा। उसने शिवाजी के सेना को काफ़ी क्षीण किया। उसने शिवाजी के कई महत्वपूर्ण सैन्य अधिकारियों को लालच देकर मुगल सेना में शामिल करवाया। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी को शिवाजी को पुरंदर की संधि करने के लिए बाध्य होना पड़ा। पुरंदर की संधि 11 जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी को शिवाजी और जय सिंह के बीच हुई थी। इस संधि के अनुसार शिवाजी को अपने तेईस किले मुगलों को देने पड़े। इसके साथ साथ उन्हें चार लाख स्वर्ण हुण भी मुगलों को देने पड़े। इस संधि के तहत शिवाजी ने अपने पुत्र संभाजी को दक्कन में मुगलों की ओर से लड़ने के लिए भेजा। संभाजी को पाँच हजार का माना मनसब दिया गया था। सोलह सौ छियासठ ईस्वी में औरंगजेब औरंगजेब ने शिवाजी को आगरा बुलाया था। मुगल दरबार में शिवाजी को मनसबदारों के पीछे खड़ा किया गया। इससे शिवाजी के आत्मसम्मान को ठेस पहुंचे और वे दरबार से बाहर चले गए। बाद में शिवाजी को कैद कर लिया गया, परंतु वे किसी प्रकार कैद से भाग निकलने में सफल रहे। बाद में मुगलों और मराठों के बीच शांति स्थापित हुई। औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि दी। शिवाजी के पुत्र संभाजी को पाँच हजार का मनसब दिया गया। उस उन्हें बरार में जागीर भी प्रदान की गई थी। कुछ समय बाद शिवाजी ने अपने खोए हुए क्षेत्र को पुनः प्राप्त करने के प्रयास किए। शिवाजी ने सोलह सौ सत्तर ईस्वी में कोंडाना के किले को जीता। तत्पश्चात सूरत पर सोलह सौ सत्तर ईस्वी में दूसरी बार आक्रमण किया। सोलह सौ बहत्तर ईस्वी में उन्होंने बीजापुर के पन्हाला दुर्ग को जीता। शिवाजी की मृत्यु तीन अप्रैल सोलह सौ अस्सी ईस्वी में रायगढ़ में हुई थी। अब देखिए जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर के संधि के अनुसार देखिए क्या क्या हुआ था। शिवाजी को चार लाख हुण वार्षिक आय वाले तेईस किले मुगलों को सौंपने पड़े। उसके पास सिर्फ बारह किले थे।
मुगलों ने शिवाजी के पुत्र संभाजी को पंच हजारी यानी पाँच हजार एवं उचित जागीर देना स्वीकार कर लिया। शिवाजी ने बीजापुर को स्वीकार कर शिवाजी के लिए फरमान एवं खिलत भेंट दिया। सोलह छियासठ ईस्वी में शिवाजी जयसिंह के आश्वासन पर औरंगजेब से मिलने आगरा आए, पर उचित सम्मान सम्मान न मिलने पर दरबार से उठकर चले गए। औरंगजेब ने उन्हें कैद कर जयपुर भवन आगरा में रखा, परंतु चतुराई से शिवाजी आगरा के किले से फरार हो गए। कुछ दिन बाद शिवाजी ने औरंगजेब के पास पत्र भेजा। कुछ दिन बाद शिवाजी ने औरंगजेब के पास पत्र भेजा कि यदि वह उसे क्षमा कर दे तो वह अपने पुत्र संभाजी को युवराज मुअज्जम की सेवा में भेज सकता है। औरंगजेब ने शिवाजी के इस समझौते को स्वीकार कर कर शिवाजी को राजा की उपाधि प्रदान की तथा उसके पुत्र संभाजी को बरार में एक मनसब और जागीर दी। 1670 ईस्वी में शिवाजी को शिवाजी का मुगलों से पुनः युद्ध आरंभ हुआ, हो गया। पुरंदर के संधि द्वारा खोए गए अपने अनेक किलों का शिवाजी ने पुनः जीत लिया। इन किलों में कोंडाना किला सर्वाधिक महत्वपूर्ण था। शिवाजी ने इस किले का नाम सिंहगढ़ रखा। सोलह सौ सत्तर ईस्वी में शिवाजी ने तीव्र गति से सूरत पर पुनः आक्रमण किया और उसे लूटा तथा मुगलों से चौथा, चौथ की मांग की। चौदह जून सोलह चौहत्तर ईस्वी को शिवाजी ने काशी के प्रसिद्ध विद्वान गंगा भट्ट से अपना राज्याभिषेक रायगढ़ में करवाया तथा छत्रपति की उपाधि धारण की। शिवाजी का अंतिम महत्वपूर्ण अभियान सोलह सौ सतहत्तर ईस्वी में कर्नाटक अभियान था। इस अभियान का मुख्य उद्देश्य बीजापुर के आदिल शाही राज्य पर अधिकार करना था। इसके लिए उन्होंने गोलकुंडा के दो ब्राह्मण मंत्रियों मद्दाना एवं अखाना के माध्यम माध्यम से गोलकुंडा के सुल्तान के साथ एक गुप्त संधि की। इस अभियान में शिवाजी ने जिन, जिंजी, मदुरई, बेलूर आदि तथा कर्नाटक तथा तमिलनाडु के लगभग सौ किले को जीत लिया। जिंजी को उन्होंने अपने इस भाग दक्षिण भाग की राजधानी बनाई। शिवाजी का संघर्ष जंजी, जंजीरा टापू के अधिपति अबिसिनी अबिसिनाई सिदियों से भी हुआ। सिदियों पर अधिकार करने के लिए अब उसने नौ सेना का भी निर्माण किया था, परंतु वह पुर्तगालियों के से गोवा तथा सिदियों से चौल पर जन, चौल और जंजीरा को न छीन सके। सीदी पहले अहमदनगर के आधिपत्य को मानते थे, परंतु 1636 ईस्वी के पश्चात वे बीजापुर को अधीनस्थ में अधीनता में आ गए। शिवाजी के लिए जंजीरा को जीतना अपना कोंकण प्रदेश की रक्षा के लिए आवश्यक था। सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में शिवाजी ने दरिया सारंग के नेतृत्व में अपना जल बेड़े को जंजीरा पर आक्रमण करने के लिए भेजा। अपने अंतिम समय में शिवाजी ने एक बार फिर बीजापुर को मुगलों के विरुद्ध सहायता दी। 12 अप्रैल 1680 ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई। किसका? शिवाजी का। 12 अप्रैल 1680 ईस्वी में मृत्यु हो गई थी। ओके, तो ये रहा बच्चा शिवाजी का उदय का और मराठों का उदय का कारण, तो कैसे उदय हुआ मराठा राज्य, तो इसके लिए पढ़ें आप लोग। तो चलिए, आप लोगों ने बोला जिनको, जिन बच्चे के पास पहले आ जाए क्वेश्चन तो क्वेश्चन पेपर शेयर कर दे ईमेल आईडी पे, ओके, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। ओके बच्चों, चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much बच्चों, और ऑल the best सभी बच्चों को मेरी तरफ से शुभकामनाएं कि अच्छे से पेपर दें। ओके।